अब kk pathak जी बीच में आए हैं तो सरकार के हम लोग तो ये विश्वास करके चलते थे कि nitish kumar जी हमेशा हम लोगों के पक्ष में काम किए हैं, लेकिन kk pathak जी जब से आए हैं तब तक इनका तु, जितना भी इनका फरमान होता है सब तुगलकी होता है।
पत्र को उन्होंने पढ़ा और वो पत्र को पढ़ने के बाद फिर उन्होंने हमसे 10 मिनट उनकी डिस्कशन भी हुई, सारी बातों को वो जानना भी चाहे और जाने भी। स्वस्थ है कि माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने जब संज्ञान लिया है तो अवश्य इस पर संशोधन होगा।
निश्चित तौर पे। नमस्कार, आप news4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। bihar में शिक्षक और सरकार में वाद विवाद लगातार जारी है। बता दें कि एक तरफ जहां नियोजित शिक्षकों का, अ, संकट जो है वह कम होने के बजाय और भी बढ़ता जा रहा है, ऐसे में जो शिक्षकों के चहेते हैं, जो शिक्षकों के, अ, हित में सोचने वाले हैं, वह लगातार मुख्यमंत्री nitish kumar से कोशिश करने में लगे हुए हैं किसी तरह जो है बात बन जाए। इसी क्रम में सारण शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र से, अ, प्रत्याशी रहे आनंद पुष्कर लगातार मुख्यमंत्री nitish kumar से बातचीत भी किए हैं और यही नहीं, उन्होंने पत्र लिखा, लिख करके जो है, अ, नि-, मुख्यमंत्री nitish kumar को सौंपा और मुख्यमंत्री के तरफ से जो है आश्वासन मिला है। क्या वह उस पत्र के जवाब के जरिए जो है, अ, जवाब दिया गया है? हमारे साथ बात करने के लिए हैं, बात करते हैं सीधे तौर पर। अ, अ, शिक्षकों के हित में जो, अ, बातें कही थी मुख्यमंत्री nitish kumar से, क्या उनके प्रति उनके जवाब आया है?
देखिए वंदना जी, पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई हो जो शिक्षक के मसले को आपने उठाया है, और मैं, मैं आपका ध्यान इस ओर भी आकृष्ट करना चाहता हूं कि 30 जनवरी को जब मैं माननीय मुख्यमंत्री जी से मिला था तो हमारे उस इंटरव्यू को भी आपने ही लाया, संज्ञान में लाया था। और उस वक्त जब हमारी माननीय मुख्यमंत्री महोदय से बात हुई थी और मैंने माननीय मुख्यमंत्री महोदय का ध्यान आकृष्ट किया था यह bihar विद्यालय विशेष शिक्षक नियमावली 2023 पे, तो माननीय मुख्यमंत्री जी ने त्वरित उस पर संज्ञान भी लिया था और उन्होंने कहा भी था अपने मुख्यमंत्री कार्यालय को भी उन्होंने कहा, अपने प्रधान सचिव को भी उन्होंने कहा कि इसको देखने की आवश्यकता है, इसको आप यथाशीघ्र देखिए, इस विभाग के लोगों को बुलाइए और बैठाइए और इस पत्र को आप संभाल के रखिए। आप अभी देखी होंगी कि एक दिन पहले एक पत्र निर्गत हुआ है जिसमें मुख्यमंत्री कार्यालय ने मुख्य सचिव को मेंशन किया है हमारे नाम के साथ, और हमने जो दो पत्र दिया था, पत्रांक 62 और पत्रांक 61, 30 तारीख के डेट में, उस पत्र को माननीय मुख्यमंत्री जी के कार्यालय ने मुख्यमंत्री जी के आदेश पे मुख्य सचिव जी को उन्होंने लिखा है। और अंतिम लाइन आप जब देखिएगा उसमें यह बात है कि संशोधन करते हुए आप आनंद पुष्कर को सूचित करेंगे और साथ-साथ मुख्यमंत्री कार्यालय को भी आप इसकी सूचना देंगे। तो हम लोग तो बिल्कुल उम्मीद लगाए हुए हैं और उम्मीद में भी हैं, क्योंकि मुख्यमंत्री जी के संज्ञान में यह मसला पहले नहीं था और मैं ही पहले जाके, सबसे पहले मैं ही जाके माननीय मुख्यमंत्री जी को यह मसले से अवगत कराया कि शिक्षकों की मूलभूत परेशानी क्या है, शिक्षक चाहते क्या हैं। तो इस पे उन्होंने संज्ञान भी लिया और संशोधन करने के लिए उन्होंने कहा भी है। और हम लोग मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व को हम लोग लगातार देख रहे हैं, क्योंकि पूर्व में हमारे पिता स्वर्गीय श्री केदारनाथ पांडे जी शिक्षकों के मसले को लगातार माननीय मुख्यमंत्री जी तक पहुंचाते रहते थे और उनके कहने पे लगातार मुख्यमंत्री महोदय भी संशोधन भी करते रहे हैं, काम भी होते रहा है, शिक्षकों के लिए बहुत काम उन्होंने किया है। और आज उनकी अनुपस्थिति में शिक्षकों को एक बड़ी व्यापक कमी महसूस हो रही थी, तो मैं वहाँ गया, मैंने जाके सारी बात कही है और सकारात्मक दृष्टि से इसमें काम भी हो रहा है और हम लोग भी उम्मीद में हैं कि अवश्य इसमें संशोधन होगा, क्योंकि मुख्य सचिव को उन्होंने कहा है। और मैं कल माननीय मुख्य सचिव महोदय से मैं कल मिलूंगा भी शाम में, और आगे की जो एक्टिविटी है उस पर हमारी नज़र है कि यथाशीघ्र संशोधन हो जाए, क्योंकि अगर संशोधन नहीं होता है, इन केस अगर संशोधन नहीं होता है तो यह बड़ी विडंबना होगी शिक्षा विभाग के लिए और शिक्षकों के ऊपर एक जो तलवार जो चल रही है। तो अवश्य हम लोग आश्वस्त हैं कि माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने जब संज्ञान लिया है तो अवश्य इस पर संशोधन होगा।
निश्चित तौर पे
पत्र को उन्होंने पढ़ा और वो पत्र को पढ़ने के बाद फिर उन्होंने हमसे 10 मिनट उनकी डिस्कशन भी हुई, सारी बातों को वो जानना भी चाहे और जाने भी। मूल जो सबसे बड़ी उसमें परेशानी है, मैं आपको भी बता देना चाहता हूँ कि अक्टूबर महीने में जो विभाग ने जो यह नियमावली जो ड्राफ्ट एक लागू किया था, उस ड्राफ्ट में यही था और मुख्यमंत्री ने गांधी मैदान में भी अपने भाषण में कहा था कि एक सक्षमता परीक्षा लेने के बाद हम शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने जा रहे हैं।
जी।
यह बातें तय हो गई थी। लेकिन जब यह नियमावली अधिसूचित होकर आई, शिक्षा विभाग जब लेके गया था वहां, तो उसमें एक कॉलम को उसने जोड़ दिया कि सक्षमता परीक्षा देने के बाद 3 जिले का विकल्प दीजिए, उसके बाद आप जब योगदान कीजिएगा तब जाके आपको राज्यकर्मी का दर्जा दिया जाएगा।
जी।
जो सबसे बड़ी गड़बड़ी की बात यही थी, जो शिक्षकों के अंदर निराशा की भाव थी। दूसरी जो बात थी कि उस समय जब ड्राफ्ट आपको आया था तो उसमें यही बातें तय हो गई थी कि हम लोग शिक्षक को हटाएंगे नहीं, परीक्षा के बाद इसमें कमेटी बनेगी, कमेटी उसमें विचार करेगी, लेकिन यह यथाशीघ्र जो है कि कमेटी बना दिए, कमेटी का रिपोर्ट जारी कर दिए, तो आपको सरकार थोड़े है कि आप शिक्षक को हटा दीजिएगा 3 परीक्षा के बाद।
निश्चित तौर पे
ऐसे फरमान उनके वापस होने वाले हैं। ऐसे फरमान देखिए, उन्होंने अभी विभाग अपनी जो कमेटी उन्होंने बनाई है, कमेटी की रिपोर्ट बना के वायरल कर दिए हैं। ऐसी रिपोर्ट तो उनको वायरल करनी नहीं चाहिए थी, उनको तो रिकमेंडेशन करेंगे सरकार को, सरकार से जो अधिसूचना जारी होगी अगर वह वायरल होता है तो दूसरी बात है। सरकार ने अभी कोई इस पर संज्ञान नहीं लिया है।
सरकार का कहीं मंशा भी नहीं है, क्योंकि nitish kumar जी नौकरी देते हैं, नौकरी को कभी लेने का काम वो कभी करते भी नहीं है। आज देख लीजिए कि पूरे bihar में लाखों लाख नौकरियां nitish kumar ने दे दिया और लाखों शिक्षकों की बहाली 70 दिन में माननीय मुख्यमंत्री जी के ही न नेतृत्व में हुआ है और आगे भी होगा। और नियोजित शिक्षक को भी राज्यकर्मी का दर्जा bihar के माननीय मुख्यमंत्री nitish kumar जी के ही न नेतृत्व में मिला है, उन्होंने ही देने का काम किया है ना। तो जब जो देता है वो कभी लेता नहीं है। और यह जो पंचायती राज व्यवस्था से अलग करने का जो प्रोविजन बना था 2017 में, हमारे पिताजी ने, स्वर्गीय केदारनाथ पांडे जी ने इस प्रोविजन को बनाया था कि गुणवत्तापूर्ण शिक्षा बेहतर करने के लिए आप पंचायती राज व्यवस्था से इसको अलग कीजिए, जिस पे सरकार, bihar की सरकार ने इस पे अमल भी किया और पंचायती राज व्यवस्था से अलग भी होने जा रहा है। अब रही बात संशोधन का, तो संशोधन तो kk pathak जी को करना ही पड़ेगा, इसलिए भी करना पड़ेगा कि मुख्यमंत्री जी ने संज्ञान ले लिया है और मुख्य सचिव को उन्होंने रिकमेंड भी कर दिया है और उस पत्र के आलोक में, और उन्होंने यह भी लिखा है कि मुझे इसकी जानकारी आप संशोधन करने के बाद देंगे। तो सारे मसले को मुख्य सचिव महोदय अपने स्तर से भी देख रहे हैं, सरकार अपने स्तर से देख रही है और हम तो बिल्कुल एकदम आश्वस्त हैं कि यह नियमावली में अवश्य संशोधन होगी और शिक्षकों की जीत होगी। यही बात है जो शिक्षा विभाग और शिक्षक के बीच में जो तनातनी का माहौल जो पैदा हो गया है और हमारे स्वर्गीय पिताजी के नहीं रहने के बाद जो यह तीनों जगह जो सामंजन की स्थिति जो नहीं बन पा रही है, तो वह सामंजन की स्थिति अब बन चुकी है। सरकार में और शिक्षा विभाग में भी सामंजन की स्थिति बनेगी और शिक्षक में भी और सरकार में सामंजन की स्थिति बन रही है और बनेगी भी और निश्चित रूप से संशोधन होगा। हम लोग इस पे आश्वस्त हैं।
निश्चित तौर पे आ, हमारे साथ संघ के भी नेता हैं। आ, सर, लगातार संघ को भी समाप्त करने की बात कही जा रही है, आप लोग ऐसे में जो है एक तरह से कहीं ना कहीं आ, आ, क्या लग रहा है कि शिक्षकों की आवाज को खत्म करने की बात कही जा रही है, तो आगे की लड़ाई कैसे शिक्षक लड़ेंगे?
देखिए, हमारी लड़ाई तो बहुत पहले भी बहुत हुई थी और आज भी हम संघर्ष से ही जो कुछ लेते हैं संघर्ष से ही लेते हैं। आज भी हमारा संघर्ष शुरू है। अब kk pathak जी बीच में आए हैं तो सरकार के हम लोग तो ये विश्वास करके चलते थे कि nitish kumar जी हमेशा हम लोगों के पक्ष में काम किए हैं, लेकिन kk pathak जी जब से आए हैं तब तक इनका तो जितना भी इनका फरमान होता है सब तुगलकी होता है और जो इनके मन में आता है वही वो करते हैं। शिक्षकों को कैसे टॉर्चर किया जाए, शिक्षा संभालने का और उसमें सुधार करने का ही कोई रास्ता तो नहीं है। आप हमको टॉर्चर करके और हमारा क्या सुधार कीजिएगा। तो उनका ये मुहिम चला है कि हम संगठन को जिंदा नहीं रहने देंगे, लेकिन बहुत सारे लोग आए और गए, है ना। हमारा संगठन जो है वो जिंदा है और जिंदा रहेगा भी।
और हमारी लड़ाई जो है वो चालू रहेगी। अभी हम लोग बहुत बड़े विश्वास के साथ नीतीश जी से एक राउंड की बात हुई है और फिर हम लोग उनसे बात करने का प्रयास कर रहे हैं और हम ये समझते हैं कि जीत हमारी होगी, चाहे जैसे भी हम लोगों को उनसे मिल करके आ चाहे संघर्ष करके के जैसे हो, लेकिन जीत हमारी होगी। वो हमको कह चुके हैं कि आपको राजकर्मी का दर्जा देंगे, लेकिन अब बीपीएससी का परीक्षा उन्होंने लिया तो ऑफलाइन से लिया और हमारी परीक्षा कह रहे हैं कि ऑनलाइन से लेंगे। हमारी परीक्षा 20 साल हो गई, 17 साल हो गई, 18 साल हो गई है, और अब हमारी सक्षमता परीक्षा जो लेने जा रहे हैं ऑनलाइन की बात कर रहे हैं।
नीचे
हमारे बहुत सारे शिक्षक हैं जो ऑनलाइन की बात ही नहीं जानते हैं, ऑनलाइन जानते ही नहीं हैं, वो उसका माउस पकड़ना भी लोग नहीं जानते हैं। उनसे वो कह रहे हैं कि नहीं हम हम लेंगे आपको अब ऑनलाइन लेंगे। तो ये हाँ, हाँ, तो ये, हाँ, अच्छा, उसके बाद ये कह रहे हैं कि जो जो इसमें पास करेंगे उनको तीन ठो उनका हम लेंगे, अपना ये लेंगे, चॉइस लेंगे और वो अब दूसरे दूसरे जिला में भेज देंगे।
नॉर्मलाइजेशन की भी बात कही जा रही है।
ये कोई बात नहीं हुई। इसलिए हम लोग समझते हैं कि जैसे पुष्कर जी ने इस पर आवाज़ उठाई है, हमारे सारे लोग इस पर आवाज़ उठा रहे हैं और इससे भी नहीं होगा तो हम संघर्ष करेंगे और संघर्ष करके ही हमको सब कुछ मिला है। आज भी हम संघर्ष करने के लिए तैयार हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो आपने सुना कि क्या कुछ कहना था शिक्षकों के नेता आनंद पुष्कर का।